हेलो फ्रेंड्स, Durga kitchen में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप चटपटा खाने के शौकीन हैं ना तो ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आने वाली है। ये सब्ज़ी मैंने मिर्च, प्याज और कच्ची आमी से बनाई है। बहुत ही टेस्टी बनती है दोस्तों। दाल सब्ज़ी खाते अगर आप बोर हो जाओ ना तो ये सब्ज़ी ज़रूर बनाइए। बहुत ही टेस्टी और आप इसे झटपट बना सकते हैं। चार से पाँच दिन बना के आप इसे फ्रिज में रख लीजिए। जब भी आपका मन करे तो आप इसे तुरंत निकाल के अपनी थाली में रख सकते हैं। और इन आमी को मैंने अच्छे से कट कर लिया है छील के छोटे टुकड़ों में, जैसे मिर्च की है उसी हिसाब से मैंने इसके आमी के भी टुकड़े किए हैं। तो चलिए इसे बना लेते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना दोस्तों ना भूलें और Durga kitchen को भी ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए बना लेते हैं। कढ़ाई रखेंगे और उसमें डाल देंगे ऑयल। ऑयल अच्छा सा हमारा गर्म हो जाए ना तो अब इसमें हम जीरा डाल देते हैं और जीरा के बाद दो पिंच इसमें हींग भी डाल देंगे। इससे फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आएगा। हमारी जो मिर्च है ना, मज़ा आ जाएगा खा के। और उसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे प्याज। प्याज को दोस्तों मैंने बड़ा सा कट किया है, आप इसमें बारीक प्याज ना कट करके डालें। तो उसी हिसाब से ये से हम आमी जो हमने कट कर रखी थी वो भी हम इसमें डाल देते हैं। प्याज को हमने ज़्यादा नहीं भूना। अब जो आमी डाली है ना, अब उसके साथ दोनों चीज़ें अच्छे से पक जाएँगी। और ये देखिए आमी जो है अच्छे से दबने लगी हैं। अब उसमें लास्ट में डाल देंगे ही हम मिर्च। फ्लेम को स्लो कर दें और अच्छे से मिर्चों को भून लें। तो मिर्च बहुत जल्दी पक जाती है दोस्तों। सबसे पहले प्याज और आमी पका लें, उसके बाद लास्ट में आप मिर्च डालें। उसके बाद मैंने ये दो बड़ी चम्मच मैंने पीली राई ली है, इसे मैंने दरदरा सा कूट लिया है। तो इससे टेस्ट तो बहुत बढ़िया आएगा, हमारी जो सब्ज़ी बनेगी ना तो बहुत ही मज़ेदार बनेगी। अब इसमें हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर। दोस्तों इस सब्ज़ी में ज़्यादा मसाले की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती। टेस्ट के हिसाब से आप इसमें नमक डाल सकते हैं। और अच्छे से हम भून लेंगे। थोड़ी देर चलाते हुए फ्लेम को स्लो रखें और अच्छे से मिर्चों को अच्छे से पका लेते हैं। बहुत ही मज़ेदार दोस्तों सब्ज़ी बनती है। अगर आपका खाना खाने का मन नहीं कर रहा ना दोस्तों, तो ये सब्ज़ी अगर आप देखोगे ना तो आप तुरंत चार रोटी तो ज़रूर पक्का ही खाओगे। तो ये देखिए मैंने अच्छे से इसे भून लिया है और कुछ ही मिनटों में बिना किसी झंझट के ये सब्ज़ी बन के तैयार हो जाती है। आपके घर पे सभी को ये बहुत पसंद आएगी, एक बार बना के ज़रूर देखिए। तो ये लीजिए तैयार है हमारी बहुत ही टेस्टी चटपटी सी सब्ज़ी। आप इसे एंजॉय कीजिए। मार्केट में कच्ची सी आमी आई हुई है तो आप उन आमी का मज़ा लीजिए। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। Thank you.